Hello friends, welcome to a new video of Samta Investing. Recently मैंने PowerUp Money नाम के एक चैनल को डिस्कवर किया और उसके one of the latest videos में मिस्टर रविंद्रा का इंटरव्यू देखा। मिस्टर रविंद्रा एक Stock market इन्वेस्टर हैं और उन्होंने रिसेंटली फायर अचीव की है। फायर का मतलब होता है फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट रिटायर्ड अर्ली। इस इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि उन्होंने फायर अचीव करने के बारे में क्यों सोचा और उसको कैसे अचीव किया। अगर आप पूरा इंटरव्यू देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करके इस चैनल पे जा सकते हैं, पूरा इंटरव्यू भी देख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मैं अपने वीडियो में इस इंटरव्यू के कुछ हाईलाइट्स आपको बताना चाहता हूँ। तो सबसे पहले मिस्टर रविंद्रा ने फायर के कॉन्सेप्ट को अचीव करने के बारे में सोचा क्यों? वो जिस कंपनी में काम करते थे उन्होंने देखा एक दिन ले ऑफ स्टार्ट हो गए और उनके कुछ फ्रेंड्स की जॉब चली गई। तो मिस्टर रविंद्रा ने सोचा अगर उनकी खुद की जॉब चली जाती है तो वो बिना जॉब के कितने दिन सर्वाइव कर पाएंगे। उन्होंने देखा कि उनका मंथली एक्सपेंस करीब एक लाख रुपया है और उनके पास कुल बीस लाख रुपए बचे थे, तो बीस महीने से ज़्यादा वो विदाउट जॉब सर्वाइव ना कर पाते। मिस्टर रविंद्रा ने तय किया कि अगर उनको फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना है ताकि वो किसी जॉब पे डिपेंडेंट ना रहे तो उनको कम से कम दस करोड़ रुपए की ज़रूरत है। और उन्होंने तय किया कि वो दस करोड़ रुपए एक बार कलेक्ट कर लेंगे तो वो स्ट्रेस फ्री हो जाएंगे। Financial freedom अचीव करने के लिए सबसे पहले मिस्टर रविंदर ने अपने सारे लोन्स को प्री क्लोज किया। वो चाहते थे कि उनके पास कोई भी डेट ना हो, क्योंकि अगर आदमी के पास जॉब नहीं होगी और उसको लोन की इंस्टॉलमेंट पे करनी होगी तो वो बहुत स्ट्रेसफुल सिचुएशन हो जाती है। मिस्टर रविंदर ने यह भी बताया कि उन्होंने थोड़ा बहुत फ्यूचर्स में अपना हाथ जमाने की कोशिश की, लेकिन उनको इनिशियली थोड़ा सा लॉस हुआ तो उन्होंने फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करना छोड़ दिया। इन्होंने मेनली अपना जो Financial Freedom अचीव किया है वो Stock market में लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक्स में इन्वेस्ट करके किया है। दो हज़ार बीस में इनके पास करीब दो करोड़ रुपए का पोर्टफोलियो हो गया था, लेकिन मार्च में जब मार्केट क्रैश हुआ तो इनका पोर्टफोलियो सिर्फ पचहत्तर लाख का बच गया था। फॉर्चुनेटली मिस्टर रविंदर मार्केट में बने रहे। अगर ये अपने स्टॉक्स को बेच के बाहर निकल जाते तो इनको बहुत भारी लॉस होता। और सेम सिचुएशन मेरे साथ भी हुई थी। मेरे पास अ, दो हज़ार बीस में एक लाख रुपए का पोर्टफोलियो था, क्योंकि मैं नया-नया Stock market में आया था। और जब मार्च में मार्केट क्रैश हुआ तो मुझे बहत्तर परसेंट का लॉस हो गया और मेरे पोर्टफोलियो में सिर्फ अट्ठाईस हज़ार रुपये बचे थे। फॉर्चुनेटली मिस्टर रविंदर की तरह मैंने भी मार्केट से एग्जिट नहीं किया, मैं अपने पोर्टफोलियो को बनाए रखा, बल्कि थोड़े और शेयर्स खरीदे, जिसकी वजह से दो हज़ार इक्कीस तक मैंने अपना सारा लॉस रिकवर भी कर लिया और मैं अच्छे खासे प्रॉफिट में आ गया। मिस्टर रविंदर पचहत्तर लाख का पोर्टफोलियो मेंटेन किए। आई बिलीव उन्होंने और भी शेयर्स खरीदे होंगे, क्योंकि दो हज़ार इक्कीस के एंड तक उनके पास तीन करोड़ रुपए का पोर्टफोलियो हो गया था। और इसके बाद अगले दो साल के अंदर इन्होंने अपने तीन करोड़ के पोर्टफोलियो को कन्वर्ट करके दस करोड़ का बना लिया और Financial Freedom अचीव कर लिया।
अब financial freedom अचीव करने का ये मतलब नहीं है कि आप अपनी कंपनी को छोड़ के, अपनी जॉब को छोड़ के बैठ जाएँ। इन्होंने देखा कि इनको अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी मिल रही थी, अच्छे लोगों के साथ काम कर रहे थे, तो इन्होंने अपनी जॉब को मेंटेन किया। लेकिन आगे जाके जब इन्होंने तय किया कि ये अपना खुद का स्टार्टअप शुरू करेंगे, तो इन्होंने फिर अपनी जॉब से रिज़ाइन किया और अब ये इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं। आगे जाके मिस्टर रविंदर ने बताया कि ये अपने majority of the funds direct stocks में ही मेंटेन करते हैं। 65 परसेंट इनका पोर्टफोलियो इनके डायरेक्ट स्टॉक्स में है, करीब 15 परसेंट म्यूचुअल फंड्स में है, थोड़ा बहुत पैसा इन्होंने गोल्ड में भी लगाया है और थोड़ा सा प्रोविडेंट फंड में लगाया है। real estate में मिस्टर रविंदर इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करते। ऑफ कोर्स इन्होंने अपना खुद का घर खरीदा हुआ है, पर real estate में ये देखते हैं कि प्रॉपर्टी खरीदना और उसको फिर दोबारा बेचना बहुत मुश्किल है। On the other hand stock market में सब कुछ ट्रांसपेरेंट है और ट्रांजैक्शन करना बहुत ईजी। इस बात से मैं भी एग्री करता हूँ। प्रॉपर्टीज़ को खरीदने और बेचने के लिए जो एक्सपीरियंस चाहिए उसको गैदर करने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन Stock market की एजुकेशन बहुत ईजी है। प्लस डीमैट अकाउंट खोलना, ट्रेडिंग अकाउंट खोलना, शेयर्स को खरीदना और उसके बाद उनको बेचना, ये सिर्फ कुछ बटन्स को क्लिक करने का प्रोसेस है। मैं पर्सनली Zerodha में ट्रेड करता हूँ और मैं Zerodha को ही रिकमेंड करता हूँ। Zerodha में ट्रेडिंग अकाउंट खोलने के लिए लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डालूंगा। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि मिस्टर रविंदर ने अपने लोन्स को प्री क्लोज कर दिया, ये सोच के कि अगर जॉब चली जाएगी तो लोन की इंस्टॉलमेंट को कैसे पे करेंगे। इस बात पे मैं हंड्रेड परसेंट एग्री नहीं करता। अगर आपके पास कोई लोन चल रहा है और सडनली आपके पास एक लमसम पैसा आ जाता है, तो लोन प्री क्लोज करने से पहले ये देखें कि उसको प्री क्लोज करके आप कितना इंटरेस्ट बचाएंगे। अगर आप लोन को प्री क्लोज करके कुछ इंटरेस्ट बचा पाते हैं तब उसको प्री क्लोज करने का कोई फ़ायदा भी होता है। अदरवाइज आपके पास जो लमसम पैसा आया है उसको आप फिक्स डिपॉजिट में, Stock market में, म्यूचुअल फंड्स में कहीं पे भी इन्वेस्ट करके उस पैसे से अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। तो लोन को प्री क्लोज करना हमेशा कोई अच्छी बात नहीं होती। इस इंटरव्यू में मिस्टर रविंदर ने अपने स्टॉक सिलेक्शन का क्राइटेरिया भी बताया है। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप इनका पूरा वीडियो देखें ताकि आपको इस बात के बारे में डायरेक्टली इनसे सीखने को मिले। इसके अलावा मिस्टर रविंदर अब एक सक्सेसफुल ऑप्शन ट्रेडर बन गए हैं। ये कहते हैं कि अगर ऑप्शन ट्रेडिंग करनी है तो कम से कम 25 लाख रुपए होने चाहिए, जो अगर आप हार भी जाएं तो भी आपको कोई तकलीफ ना हो। वैसे मिस्टर रविंदर का खुद का ऑप्शन ट्रेडिंग का पोर्टफोलियो एक करोड़ रुपए का है और ये हर महीने करीब दो परसेंट रिटर्न कमाने की कोशिश करते हैं। मैं पर्सनली फ्यूचर्स और ऑप्शंस में बिलीव नहीं करता क्योंकि उनको समझने की बुद्धि मुझ में नहीं है। मुझे अच्छा लगता है डायरेक्ट स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक्स को होल्ड करके रखना और उसमें पच्चीस परसेंट, पचास परसेंट, सौ परसेंट, डेढ़ सौ परसेंट तक के रिटर्न निकालना। Towards the end of the interview जो होस्टेस थी वो पूछती है कि लाइफ आफ्टर Financial Freedom कैसी है, और Mr.Ravindra बताते हैं कि Financial Freedom अचीव करने के बाद उनकी लाइफ बहुत स्ट्रेस फ्री हो गई है। ना कोई ऐसा बॉस है जिसको डेली रिपोर्ट करना हो और उसकी गालियाँ खानी हो। और जब ये काम करते थे तब तो इनके पास कभी-कभी खाना खाने का भी समय नहीं होता था। अब ये साढ़े तीन, साढ़े चार बजे फ्री हो जाते हैं जब मार्केट बंद हो जाती है, और उसके पास इनके पास टाइम ही टाइम होता है जो पैशंस को फॉलो करने में लगाते हैं। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज का वीडियो मैं समाप्त करता हूँ। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये रिव्यू अच्छा लगा होगा। ऑफ कोर्स मैं रिकमेंड करूँगा कि पूरा वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल PowerUp Money पे डायरेक्टली जाइए। मैं कोशिश करूँगा कि आगे जाके भी आपके लिए अच्छे-अच्छे रिव्यूज़ लेके आऊँ। ये मेरी एक नई कोशिश है कि यूट्यूब पे जो एक घंटे डेढ़ घंटे के वीडियोस होते हैं उनको मैं आपके लिए शॉर्ट में रिव्यू करूँ, ताकि अगर आपके पास पूरा वीडियो देखने का समय ना हो तो आप उसके हाईलाइट्स देख पाएँ। अगर आपको ये कोशिश अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई टिप्स हो तो उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़िएगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही फ्रेंड्स, मैं आपको मिलूंगा अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching Samta Investing and have a good day.